हेलो, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सभी ठीक होंगे और मेरे Daily Current Affairs के जो सेशंस <clears throat> हम लोग आपके साथ शेयर कर रहे हैं उन्हें डेली फॉलो कर रहे होंगे। आज 16 जनवरी 2023 का current affairs का सेशन लेकर एक बार फिर मैं हिमांशु आप सभी का मेरे चैनल पर तहे दिल से स्वागत करता हूं। आइए 16 जनवरी 2023 का current affairs का सेशन हम शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन लेंगे। आइए, केंद्र ने किस वर्ष तक 500 गीगावाट हरित ऊर्जा को एकीकृत करने के लिए विद्युत पारेषण प्रणाली विकसित करने की योजना शुरू की? Centre launch a plan to develop the power transmission system for integrating 500 gigawatt of green energy by which year? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन डी 2030। केंद्र सरकार ने 2030 तक 500 गीगावाट हरित ऊर्जा को एकीकृत करने के लिए एक बिजली पारेषण प्रणाली विकसित करने की योजना शुरू की है। अगला क्वेश्चन देखिए, किस बैंक की वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट के अनुसार सितंबर 2022 में बैंकों का सकल एनपीए बढ़कर 9.5% हो सकता है? Bank gross NPAs may rise to 9.5 percentile in September 2022 according to which bank's financial stability report? तो इसके अंदर जो है करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी आरबीआई। आरबीआई इस तरीके के जो रिपोर्ट्स आती हैं उनको अपन जो है फाइनेंशियल रिपोर्ट्स है बैंकों की उनको आ, बताता है। आरबीआई जो है उसके पास ये अथॉरिटी है। तो आरबीआई वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट के अनुसार सितंबर 2022 में बैंकों का सकल एनपीए बढ़कर 9.5% हो सकता है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत सहायता प्राप्त मंगदेछू जल विद्युत परियोजना किस देश के टुक ग्रीन पावर कॉर्प को सौंपी गई है? तो करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन सी भूटान। भारत द्वारा सहायता प्राप्त मंगदेछू जल विद्युत परियोजना भूटान की डुक ग्रीन पावर कॉर्प को सौंपी गई। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए। Fox in the road my days at RBI and beyond नामक पुस्तक के लेखक कौन है? Who is the author of the book title Fox in the road my days at RBI and beyond? तो करेक्ट आंसर है option B C Rangarajan. C Rangarajan Fox in the road my days at RBI and beyond नामक पुस्तक के लेखक हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए। आईओसीएल किस राज्य और छत्तीसगढ़ के टीबी उन्मूलन के प्रयास में मदद करेगा? तो करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश। आईओसीएल उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ के टीबी उन्मूलन प्रयास में मदद करेगा।
आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए, छठा क्वेश्चन, कौन सी कंपनी लद्दाख के लिए स्थानिक डेटा इंफ्रास्ट्रक्चर जियो पोर्टल विकसित करेगी? Which company is to develop the spatial data infrastructure geo portal for Ladakh? तो ये कंपनी है, करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन सी इसरो। इसरो लद्दाख के लिए एक स्थानिक डेटा इंफ्रास्ट्रक्चर जियो पोर्टल विकसित करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as acting central vigilance commissioner? तो इनका नाम है, करेक्ट आंसर है इनका ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का, प्रवीण कुमार श्रीवास्तव को कार्यवाहक केंद्रीय सतर्कता आयुक्त नियुक्त किया गया है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए, स्वस्थ गर्भ ऐप किस आईआईटी और दिल्ली एम्स ने बनाया है? तो करेक्ट आंसर है इसका option C IIT Roorkee. IIT Roorkee और दिल्ली एम्स ने बनाया है स्वस्थ गर्भ एप्लीकेशन। अगला क्वेश्चन देखिए, एनआरआई और ओसीआई को किस देश में अचल संपत्ति खरीदने के लिए आरबीआई की पूर्व अनुमति की आवश्यकता नहीं है? तो करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन सी इंडिया। एनआरआई और ओसीआई को भारत में अचल संपत्ति खरीदने के लिए आरबीआई की पूर्व अनुमति की आवश्यकता नहीं है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए, किस राज्य द्वारा जारी दिशा निर्देश बिना जांच के कर्मचारियों की बर्खास्तगी को रोकते हैं? करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन बी हरियाणा। हरियाणा ने बिना जांच कर्मचारियों की बर्खास्तगी को रोकने के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं। यानी अगर किसी भी कर्मचारी के ऊपर अगर आपको कोई भी, अ, उनके काम से या कोई भी, अ, उनके वर्किंग प्रोफाइल से कोई भी आपको किसी भी डिपार्टमेंट को कोई प्रॉब्लम है तो पहले जांच होगी, उसके बाद ही बर्खास्तगी हो सकेगी। ऐसे आप डायरेक्टली किसी को भी सस्पेंड या कुछ भी एक्शन नहीं ले सकते विदाउट एनी जांच। अगला क्वेश्चन देखिए, विश्व स्तरीय कयाकिंग कैनोइंग अकादमी किस राज्य में स्थापित की जानी है? World class kayaking canoeing academy is to be set up in which state? Correct answer इसका ऑप्शन सी उत्तराखंड। उत्तराखंड में विश्व स्तरीय कयाकिंग कैनोइंग अकादमी की स्थापना की जाएगी। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए, किस देश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने पहली मेट्रो रेल का उद्घाटन किया? तो सभी जानते हैं ये correct answer option C Bangladesh. Bangladesh की पीएम है शेख हसीना, जिन्होंने ढाका में पहली मेट्रो रेल का उद्घाटन किया है। अगला क्वेश्चन देखिए, टाइम पत्रिका ने किस देश के राष्ट्रपति को पर्सन ऑफ द ईयर 2022 के रूप में नामित किया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी यूक्रेन। टाइम पत्रिका ने यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की को पर्सन ऑफ द ईयर 2022 नामित किया।
अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सा देश बोइंग 737 मैक्स पर से प्रतिबंध हटाएगा? तीन साल बाद एक घातक दुर्घटना जिसमें 189 जो लोग थे, एक सौ नवासी लोग मारे गए थे। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी इंडोनेशिया। इंडोनेशिया को बोइंग सात सौ सैंतीस मैक्स पर लगे प्रतिबंध को हटाना है। एक घातक दुर्घटना के तीन साल बाद जिसमें 190 लोग लगभग मारे गए थे। अगला क्वेश्चन देखिए, किस राज्य में जियो की 5G सेवा शुरू हो गई है? Correct answer option A Andhra Pradesh. Andhra Pradesh में जियो की 5G सेवा शुरू हो गई है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए, किस दक्षिणी अफ्रीकी क्रिकेटर ने सेवानिवृत्ति की घोषणा की, रिटायरमेंट की घोषणा की? तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी फरहान बहरदीन। दक्षिण अफ्रीका के क्रिकेटर हैं फरहान बहरदीन ने अपनी रिटायरमेंट की घोषणा कर दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस राज्य की पुलिस निजात अभियान को आई ए सी पी 2022 पुरस्कार मिला? Which state police Nijaat campaign received I A C P 2022 award? तो ये है correct answer option A Chhattisgarh. Chhattisgarh police Nijaat अभियान को आई ए सी पी 2022 का पुरस्कार मिला है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए, किस केंद्रीय मंत्री ने स्टे सेफ ऑनलाइन अभियान शुरू किया है? तो करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन बी अश्नवी, अश्विनी वैष्णव जी। केंद्रीय मंत्री हैं अश्विनी वैष्णव जी, जिन्होंने स्टे सेफ ऑनलाइन अभियान की शुरुआत की है और वर्तमान रेल मंत्री भी यही हैं अश्विनी वैष्णव जी। अगला क्वेश्चन देखिए, किस राज्य सरकार ने नीलगिरी तहर संरक्षण परियोजना की स्थापना की? तो करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन डी तमिलनाडु। तमिलनाडु सरकार ने नीलगिरी तहर संरक्षण परियोजना की स्थापना की। आगे बढ़ते हैं, आखिरी क्वेश्चन है इस सेशन का। देखिए, 2022 में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जीपीएआई पर ग्लोबल पार्टनरशिप का अध्यक्ष कौन सा देश होगा? तो आपको इसका आंसर बताना है। करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन सी इंडिया। भारत ने निवर्तमान अध्यक्ष फ्रांस से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर वैश्विक भागीदारी की अध्यक्षता ग्रहण की। आई होप 16 जनवरी 2023 का सेशन आप सभी को पसंद आया होगा। वीडियो को एंड तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। वीडियो को लाइक करना ना भूलें और साथ ही साथ अगर आपकी फैमिली फ्रेंड्स या रिलेटिव्स में कोई गवर्नमेंट सेक्टर की तैयारी कर रहे हैं तो उन्हें भी ट्वेंटी क्वेश्चन का जो करंट अफेयर का छोटा सा सेशन है शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। जुड़े रहिए हमारे साथ, कल फिर एक नए सेशन के साथ हम लोग आपके साथ यहाँ उपस्थित होंगे। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें, पढ़ते रहें, तैयारी करते रहें। All the best guys, thank you, thank you very much.